नमस्कार सब जनता, good morning, good afternoon, good night. जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तो आज की वीडियो लेक्चर में अपन प्राचीन इतिहास पढ़ने वाले हैं, ठीक है, प्राचीन भारत का इतिहास, और इसमें पढ़ेंगे पाषाण काल के बारे में। इससे संबंधित थ्योरी अपन पढ़ ही चुके थे, आज इससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्राचीन मानव ने किस पशु को पालतू बनाया? तो ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देख लेंगे तो बेहतर होगा एग्जाम के लिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो कौन सा जानवर बनाया था मनुष्य ने पालतू? तो कुत्ते को, ठीक है, कुत्ता बनाया था मनुष्य ने। सबसे पहले कुत्ते को पालना स्टार्ट किया था, ये अपन डिस्कस कर चुके थे फर्स्ट वीडियो में, ठीक है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो इसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाकर के विजिट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसे देख लीजिएगा। तो यहाँ पे हमारा दूसरा प्रश्न है कि मानव ने सर्वप्रथम किस फसल का उपयोग किया? तो मनुष्य ने कौन सी फसल का उपयोग किया? आपको पता ही होगा, मनुष्य ने सबसे पहले जौ, जो जौ होती है ना, उसका उपयोग किया था मनुष्य ने, ठीक है, या मानव ने। उसके बाद हमारा प्रश्न नंबर तीन है, फटाफट आ जाते हैं तीसरे प्रश्न में, मानव द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का उपयोग किया गया था? तो आपको पता है, ये भी प्रश्न अगर आपने फर्स्ट वीडियो देखा नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। तो कौन सी धातु को मनुष्य ने सबसे पहले प्रयोग करना शुरू किया था? मनुष्य ने सबसे पहले तावा, तावा का प्रयोग किया था मनुष्य ने सबसे पहले, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है पैड एग्जाम के लिए, ठीक है। उसके बाद हमारा सिंधु घाटी सभ्यता किस काल की सभ्यता मानी जाती है? तो आपको पता है या नहीं, कोई बात नहीं, तो देखते हैं अभी। अगर पता है तो आप कमेंट में कमेंट करके मुझे बताइएगा। पुरापाषाण काल है, लौह काल है, कांस्य काल है और महापाषाण काल है, ठीक है। इसका सही आंसर कौन सा होगा चौथे का? कांस्य, ठीक है, कांस्य काल। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? सी, ठीक है। और नेक्स्ट देखते हैं, हड़प्पा की खुदाई सर्वप्रथम कब हुई? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में 1930 में और 1925, 1922, 1921। अगर आपको पता है तो कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। और इसका सही आंसर वैसे तो 1921 है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही है। इसका कौन सा ऑप्शन सही है? डी वाला, ठीक है, ऑप्शन डी सही है 1921, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यानी कि सही नहीं है, उसे बताना है। मोहनजोदड़ो सिंधु, ये तो बिल्कुल सही है। उसके बाद हड़प्पा रावी नदी पे है, कालीबंगा घर है, और उसके बाद है लोथल सतलज। ये वाला ऑप्शन हमारा डी है जो बिल्कुल भी गलत है, यानी कि सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पे हमारा डी वाला हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। उसके बाद है निम्न में से किस स्थल को मृतकों का टीला के नाम से जाना जाता है? तो मृतकों का टीला आपको पता ही होगा किसको कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हड़प्पा है, धोलावीरा है, मोहनजोदड़ो है, कालीबंगा है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, मोहनजोदड़ो, ठीक है। तो मोहनजोदड़ो को आप टिक कर लीजिएगा। उसके बाद है किस हड़प्पा सभ्यता में कांस्य नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है? तो इसका भी सही आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा? मोहनजोदड़ो वाला बिल्कुल सही ऑप्शन है, क्योंकि जो नर्तकी की मूर्ति है मोहनजोदड़ो से प्राप्त होती है, ठीक है। हालांकि हमारे ऑप्शन हैं यहाँ पे कालीबंगा हड़प्पा भी हैं, ठीक है, चुन्नोदड़ो भी है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर नौ, हड़प्पा के टीले को खोजने का श्रेय किसे है? यानी कि हड़प्पा का जो टीला है वो किसने खोजा था, ठीक है। तो दयाराम साहनी भी हैं, जॉन मार्शल है, माधव स्वरूप वत्स हैं और रखाल दास हैं, ठीक है। इसका ऑप्शन मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए अगर आपको पता है, ठीक है। वैसे इसका सही आंसर हो जाएगा डी वाला, रखाल दास बनर्जी, ठीक है। उसके बाद है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव ने कृषि, कृषि को या कृषि किस युग में प्रारंभ की? तो कौन से युग में प्रारंभ की है भाई, पता है आपको? पुरापाषाण युग में या मध्यपाषाण या धातु युग या नवपाषाण? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नवपाषाण, ठीक है। कौन सा सही वाला? नवपाषाण युग, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर है ग्यारह, प्रागैतिहासिक काल के उपकरण, यहाँ पे उपकरण है, ठीक है, एवं हथियार किससे बनाए जाते थे, ठीक है। तो लोहा है, तांबा है, कांसा है, पत्थर है। तो आपको पता होगा किससे बनाए जाते थे, ठीक है। किससे बनाए जाते थे भाई? पत्थर से, ठीक है। पत्थर के हथियार मनुष्य ने सबसे पहले बनाना शुरू किए थे। हड़प्पा सभ्यता में विशाल स्नानागार स्नानागार का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ? हड़प्पा से, मोहनजोदड़ो, लोथल, धौलावीरा, ठीक है। तो आपको पता है ये कहाँ से प्राप्त हुआ था, इसका ऑप्शन सही होगा सी, लोथल से, ठीक है। कहाँ से? लोथल से, ठीक है। तो लोथल पर आप टिक कर लीजिएगा, यह रहा लोथल, ठीक है। उसके बाद मानव ने आग का प्रयोग सर्वप्रथम किस युग में किया? तो मनुष्य ने आग कौन से युग में आ, मतलब प्रयोग करना शुरू की थी, आपको पता होगा। अगर आपने फर्स्ट वीडियो देखा है, इसका नहीं देखा तो लिंक मिल ही जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। अगर पता हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अभी बता दीजिएगा। नवपाषाण युग में ता और ताम्रपाषाण युग में और मध्य पाषाण युग में या धातु युग में, तो इसका सही ऑप्शन तो ऊपर वाला ही है हमारा नवपाषाण युग, ठीक है। यानी कि ऑप्शन ये बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद कौन सा देखते हैं, नेक्स्ट वाला है ना, क्वेश्चन नंबर चौदह है यहाँ पे, नवपाषाण युग में चावल की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो आपको पता है कहाँ से मिला भाई, नहीं पता है तो देखते हैं, अगर पता है तो कमेंट में बताइएगा। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? बी वाला सही हमारा है, कोल्डी हवा, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है ऑप्शन बी इसका, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा पंद्रह है, ठीक है। इसमें दिया है प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत किन संस्कृतियों को रखा जाता है? तो इसमें कौन सी संस्कृति को रखा जाता है भाई, आपको पता है? कांस्य, लौह, पाषाण और ताम्र। तो इसके अंतर्गत आता है पाषाण, पाषाण, ठीक है। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? पाषाण आता है इसमें, ठीक है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा, ठीक है। इसी तरह के अगर और भी वीडियो आप देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे बिल्कुल टाइम पर। Thanks watching for video.